इस वीडियो में पास तो हम लोग पढ़ने वाले Class 10th Social science का Sentup Exam 2024 में पास तो जो आपका पेपर है मेरे भाई 20 तारीख का, ठीक है, सेम टू सेम मेरे पास तो आपको देखने के लिए मिलेगा। आपको अभी से बहुत सारे बच्चे को लग रहा है ना कि सर जी Sentup Exam क्या होता है, कुछ नहीं मेरे पास तो जो पढ़े ना वही क्वेश्चन एग्जाम में आ रहा है, ठीक है, उससे बाहर नहीं आने वाला है। सबसे पहले तो ये अपने अंदर कॉन्फिडेंस को पास तो जगाइए कि हम जो पढ़े वही रहेगा, चाहे कोई एग्जाम रहे, Sentup Exam रहे या ओरिजिनल रहे या मंथली रहे। ये क्या होता है मेरे पास तो कि एग्जाम से पहले आपका एग्जाम हो जाता है, मतलब समझे, एग्जाम को पैटर्न को आपको समझना है। जैसे 80 क्वेश्चन है ना तो आपको एग्जाम में मात्र 40 क्वेश्चन बनाना है, तो सेम टू सेम यही रहेगा, समझ गए। अभी तक पास तो मंथली में क्या होता है कि 30 ही ऑब्जेक्टिव आ रहा था, 25 को 24 को बनाना था। अब मेरे पास तो 80 ऑब्जेक्टिव है और आपको कितना बनाना है, 40 को बनाना है, ठीक है मेरे भाई। तो ये Sentup Exam का ओरिजिनल question paper है, इसको आप लोग आसानी से देखिए और बताइए और पास तो कि 40 को आप लोग जवाब दे पाते हैं कि नहीं, कितना आप स्कोर कर पाते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से किसका योगदान सकल घरेलू उत्पाद में सर्वाधिक है। तो आपको पता है प्यास तो कि तीन गो चलता है, एक प्राथमिक जिसमें कृषि आता है, द्वितीयक जिसमें प्यास तो औद्योगिक आता है और तृतीयक में प्यास तो सेवा। तो अभी सबसे ज्यादा प्यास तो सेवा क्षेत्र का होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी को टिक करेंगे। आगे देखेंगे निम्न में से कौन सा पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण नहीं है। तो पूंजीवादी क्या होता है प्यास तो कि अपने लाभ के लिए किया जाता है, ठीक है। पूंजीवादी जैसे कीमत यंत्र, निजी लाभ, ये सब सब होगा, सामाजिक कल्याण नहीं होगा। ये कब होगा प्यास तो जब समाजवादी रहेगा, समझ गए। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3 देखिएगा, बिहार के अधिकतम जनसंख्या का जीविका के लिए किस पे मतलब निर्भर रहते हैं। तो ये हल्का प्रश्न है, हर बच्चा जानते होंगे सर जी कृषि पे। बिहार में प्यास तो 80% कृषि पे, ठीक है, निर्भर रहते हैं, यानी 80% कृषि करते हैं और 60% निर्भर रहते हैं। आगे देखेंगे बैंक एजेंसी का कार्य क्या है। तो बैंक में जो एजेंसियां होता है प्यास तो वो बीमे भुगतान यानी किस्ती भुगतान का मेरे पास तो योगदान में रखते हैं, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। 5 नंबर देखिए, भारत के किस राज्य में प्रति व्यक्ति आय सर्वाधिक है। तो आप भी जानते होंगे sir ji Goa is the right answer. Goa क्या पास तो सबसे अधिक है। अगर बिहार में पूछे तो पटना, ठीक ना, जिला में रहेगा तब। भारत में नई आर्थिक नीति कब लागू हुआ, 1891, ठीक है। आपको लग रहा हो कि सर जी टिक लगा हुआ है, तो ये पास तो एक बच्चा जो लिया है ना पेपर वो टिक कर दिया है और 40 तक ही किया है, आगे बस आपको प्लेन मिलेगा। राष्ट्रीय मानव विकास किस राज्य का स्थान सर्वोच्च है। तो ये मेरे पास तो Kerala is the right answer, ठीक है, Kerala is the right answer. और याद रखिएगा मेरे भाई कि सेम टू सेम आपको क्वेश्चन पास तो हर जगह मिलने वाला है। जो आप पढ़े हैं ना, विश्वास रखिए, क्या ये आप नहीं पढ़े हैं सिंगापुर के मुद्रा के नाम क्या है, डॉलर, हर एक चीज़ आप लोग पढ़े हुए हैं, ठीक है। बस आपको कॉन्फिडेंस और एक ही चीज़ को बार बार रिवीजन कीजिए, आपका नंबर बेस्ट रहेगा। किस वित्तीय संस्थान द्वारा साख का सृजन किया जाता है। तो मेरे पास तो ये होगा भारतीय रिजर्व बैंक। साख का सृजन किसके द्वारा किया जाता है, भारतीय reserve bank, option number B होगा।
किसने कहा मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है? तो हार्टल वेदर्स ने, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी को टिक करेंगे। बहुत ही अच्छा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वाधिक रोजगार का अवसर उपलब्ध कराने वाला कौन सा क्षेत्र है? तो क्षेत्र तीन गो, एक कृषि क्षेत्र प्राथमिक आता है, द्वितीय क्षेत्र उद्योग में, उद्योग मतलब प्यास तो कल कारखाना, ठीक है। देखे होंगे कि बहुत सारे हम लोग के पिताजी क्या करते हैं, कल कारखाना में काम करते हैं, जितने भी भाई ड्यूटी जाता है बाहर में बहुत ज़्यादा प्यास तो कारखाने में ही काम करता है, तो सबसे ज़्यादा कौन होगा? द्वितीय उद्योग। विश्व में सर्वाधिक रोजगार प्रदान करने वाला कार्यक्रम कौन सा है? तो यह है मनरेगा, जिसमें आप लोग सुनेंगे कि सौ दिन का प्यास तो ड्यूटी करना रहता है, ठीक ना। नरेगा बोले मनरेगा बोले एक ही में आएगा। चलिए, सरकार द्वारा लगाए गए अनावश्यक नियंत्रण को प्रतिबंधों को हटाने के लिए प्रयास तो क्या कहलाता है? उदारीकरण इज द राइट आंसर, ठीक है। बच्चा बहुत होशियार था, सब सही लगाया है। <laughs> आगे देखेंगे प्रयास तो, ठीक है जी। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यू टी ओ का स्थाप सदस्य कब बना? ठीक है, तो उन्नीस सौ पंचानवे इज द राइट आंसर, चौदह के ऑप्शन नंबर ए। आगे आते हैं, भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम प्रयास तो उन्नीस सौ छियासी में, ऑप्शन नंबर बी को टिक करेंगे। योजना आयोग का प्रथम अध्यक्ष कौन होते? तो योजना आयोग का प्रयास तो पंडित जवाहरलाल नेहरू, इसी को प्रयास तो अब नीति आयोग करके बना दिया गया है, जो इनका कौन रहते हैं? प्रधानमंत्री। याद रखिएगा। भारत में किस प्रकार की अर्थव्यवस्था है? तो भारत में प्रयास तो पूंजीवादी और समाजवादी दोनों है, यानी मिश्रित है सर जी, ठीक है। भारत में कैसे प्रयास तो मिश्रित है, इसके पीछे बहुत दिलचस्प कहानी है, हम आपको बताए थे, ठीक है। जब भारत आज़ाद हुआ था तो यहाँ पे कोई अर्थव्यवस्था ही नहीं था, तो एक प्रयास तो रूस और एक क्या था मेरे भाई <laughs> अमेरिका। अमेरिका में जैसे मेरे पास तो वहाँ पे चलता है क्या मान लिया समाजवादी, रूस में चला पूंजीवादी, तो दोनों में पास तो बोला कि ये अपना लीजिए ये अपना लीजिए। भारत बोला भाई हम बहुत तेज हैं, हम दोनों वाला रख लेते हैं, मिश्रित अर्थव्यवस्था, कुछ पूंजीवादी भी और कुछ समाजवादी भी। Poverty and British rule India के पास तो पुस्तक किसने लिखा था? तो दादा भाई नौरोजी ने, दादा भाई नौरोजी ने। बंगाल विभाजन कब हुआ? तो हर बच्चा जानते हैं और मेन एग्जाम में भी आता है उन्नीस सौ पाँच में कर्जन के द्वारा। और मेरे पास तो रद्द कब किया गया? उन्नीस सौ ग्यारह में, किसके? लॉर्ड हार्डिंग, हार्डिंग के द्वारा, ठीक है, याद रखिएगा। मेदिनी का संबंध किस संगठन से है? क्या आप लोग ये सब क्वेश्चन नहीं पढ़े हैं मेरे भाई? ये Sentup Exam का पेपर है, ओरिजिनल वाला जो हुआ है, याद रखिएगा, ठीक ना। यूनान का स्वतंत्रता कब मिली? ये यूनान में पास तो कब आजाद हुआ? जैसे भारत आजाद हुआ था ना, तो बताइए अठारह सौ बत्तीस इज द राइट आंसर. इक्कीस का कितना हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। बाईस नंबर में सेडान के युद्ध में किसकी पराजय हुई? फ्रांस की, ऑप्शन नंबर ए को टिक करेंगे। रूस में प्यास तो रूस के संसद को क्या कहते हैं? ड्यूमा कहते हैं। और इसका गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ पाँच में, उन्नीस सौ पाँच में। अप्रैल थीसिस किसने तैयार की? तो ये प्यास तो लेनिन ने। अप्रैल थीसिस किसने तैयार की? लेनिन ने। आपको याद होगा बिस्मार्क से रक्त एवं लोह का नीति ना जी, चलिए, विश्व में पहला समाजवादी देश कौन था? देखिए रूस। रूस क्या था प्यास तो समाजवादी, समझ रहे हैं? समाजवादी क्या होता है ना कि समाज के कल्याण के लिए किया जाता है, लेकिन पूंजीवाद में प्यास तो अपना फायदा के लिए किया जाता है। कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो जर्मनी में, ठीक ना मेरे भाई। और लगता है 1924 या 1824 में हुआ, हम कंफर्म नहीं है, एक बार देख लीजिएगा। वियतनाम की राजधानी कहाँ है? वियतनाम की राजधानी प्रश्न तो हनोई। वियतनाम की राजधानी कहाँ है? हनोई। आगे आते हैं, किस समझौता के तहत वियतनाम को दो भागों में प्यास तो बांट दिया था? जिनेवा समझौता। ऑप्शन नंबर सी को टिक करेंगे। कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग? तो उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था प्यास तो, ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू पूर्ण स्वराज की मांग किए थे लाहौर अधिवेशन में, ठीक है, कि अब मुझे पूरा भारत पे अधिकार चाहिए। धरासना, धरासना में प्यास तो किसके नेतृत्व में नमक सत्याग्रह हुआ था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सरोजनी नायडू, ठीक है ना मेरे भाई। तीस का ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। हाँ, महात्मा गांधी की पत्नी कस्तूरबा जी भी किए थे, याद रखिएगा। ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना कब हुआ? इकतीस का तो ये याद रखिएगा अठारह सौ छियासी में, ठीक है। गदर पार्टी की स्थापना, बहुत इजी क्वेश्चन है, हर बच्चा को याद होगा। चलिए, गुरदयाल सिंह, लाला हरदयाल सिंह, हाँ यही होगा। आगे चलते, दो लोग थे मेरे पास तो गदर पार्टी की स्थापना में। टाटा आयरन स्टील कंपनी, टिस्को, टिस्को बोलते हैं प्यास तो 1907 में जमशेद जी टाटा के द्वारा, ठीक है। आगे चलते हैं, स्पिनिंग म्यूल का आविष्कार, देखिए स्पिनिंग जेनी नहीं है, एक स्पिनिंग जेमिन एंड प्यास तो यहाँ स्पिनिंग म्यूल है, तो इसका right answer option number B होगा। सौ प्रतिशत दम विश्वास रखिएगा, इसका सही है, ठीक ना। सौ प्रतिशत प्यास तो जितने भी हम आपको आंसर दे रहे हैं सब बिल्कुल सही दे रहे हैं। आगे देखिए, सामंती व्यवस्था के स्थान पर किस प्रकार के शहरी व्यवस्था पड़ी? तो प्रगतिशील, प्रगतिशील। उन्नीस सौ उनतीस के मंदी में सबसे बुरा प्रभाव किस देश पर पड़ा? तो ये संयुक्त राज्य अमेरिका पर पड़ा था। ऑप्शन नंबर सी को टिक कीजिएगा, छत्तीस का option number C. New deal का संबंध है तो ये आर्थिक नीति से, ठीक है, आर्थिक नीति से तो ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना कब हुआ? देखिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के पास तो स्थापना कब हुआ? तो याद रखिए 1945 में, 1945 में। मुद्रण कला का आविष्कार कहाँ हुआ? तो विश्व में सबसे पहले पास तो मुद्रण कला का आविष्कार कहाँ हुआ? चीन में। देख रहे हैं मेरे भाई, ऐसे भी जे भी जितना भी रहे कागज का आविष्कार, ये सब सब चीने लगाना है आपको, चाहे एक नंबर पे कोई पूछेगा कि विश्व में कौन एक नंबर पे है, तो चीन सबसे ज्यादा है तो एक नंबर पे। प्रथम पेपर मिल की स्थापना, प्रथम पेपर मिल की स्थापना प्रयास तो कहाँ हुआ था? याद रखना है आपको, ठीक है, Germany is the right answer. चलिए, 95 थीसिस किसने लिखा था? तो मार्टिन लूथर, मार्टिन लूथर।
संवाद कौमुदी किस भाषा के समाचार पत्र है? तब लास्ट तक बने रहिएगा और अपना स्कोर जरूर बताइएगा कि सर जी हम इतना स्कोर कर पाए हैं। एग्जाम में भी प्रयास तो आप उतने ही करने वाले हैं जितना यहाँ पे कीजिएगा। बंगला, और बार बार कहते हैं कि एग्जाम में आपको आंसर नहीं लिख के जाना, याद करके जाइए। रूसो कहाँ के दार्शनिक था? तो फ्रांस के। गोल घर का निर्माण प्रयास तो कब हुआ था? 1786 में। और किसने बनाया था आप लोग कमेंट करके बताइएगा। अगर Class 10th का स्टूडेंट है तो इतना तो जानकारी जरूर रखना चाहिए कि गोल घर का निर्माण किसने करा किया था। अब ये नहीं बोलेगा कि अंग्रेजों ने <laughs> उसका नाम है जो बनाया था, किस लिए बनाया था? अनाज रखने के लिए, इतना तो जानते ही होंगे। असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित हुआ? देखिए दो एक अधिवेशन वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, एक लाहौर अधिवेशन 1929 में और एक कलकत्ता 1920 में। तो कंफ्यूज नहीं होना है, नागपुर, अहमदाबाद, फैज कभी नहीं लगाइएगा। अगर लाहौर रहे तो पूर्ण स्वराज के मांग रहेगा और असहयोग रहे तो कलकत्ता लगा दीजिएगा बस। हम लोग भी टीचर जो प्यास तो क्या होते हैं, एक कॉन्सेप्ट के साथ पढ़ते हैं और याद करते हैं, ऐसा थोड़े एकदम पूरा हम जीनियस हैं, लेकिन प्यास तो क्या होता है ना कि कॉन्सेप्ट बना लिया जाता है जोड़ जोड़ के। ताशकंद में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किसने किया? एम एन राय ने, एम एन राय ने। यंग इटली की स्थापना प्यास तो किसने किया? यंग इटली की स्थापना किसने किया? याद रखिएगा मेजनी ने। किसने प्यास तो मेजनी ने। भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ? भारतीय संविधान सभा का गठन प्यास तो कब हुआ? तो ये देखिए 1949 में। आपको पता होगा 26 नवंबर 1949 में हुआ था, जबकि 26 जनवरी 1950 को अपना लिया गया था, ठीक है। इनमें से कौन सा संघ सूची में, देखिए सूची जो होता है प्यास तो मुख्यतः तीन रूप से होते हैं, एक राज और एक संघ और एक प्यास तो समवर्ती। तो संघ सूची की बात यानी केंद्र सरकार, ठीक है, केंद्र सरकार के बात कौन करेगा? केंद्र सरकार में तो शिक्षा में प्यास तो ये शिक्षा तो आगे एक तरह से समवर्ती में ही आ जाता है। संचार, पुलिस, ये तो प्यास तो पुलिस जैसे बिहार पुलिस, झारखंड पुलिस, तो ये तो राज वाला है, ठीक है। स्वास्थ्य भी राज में, इसमें शिक्षा ही होगा, ठीक है। चलिए संघ, क्योंकि वहाँ पे आज तो संविधान में संशोधन किया गया है कि 6 से 14 साल के बच्चे को पढ़ाना अनिवार्य है, अब मुफ्त शिक्षा बिल्कुल फ्री का। संविधान संशोधन हेतु संसद के दोनों सदन को कितना बहुमत प्रयास, तो अगर संविधान में संशोधन करना है, कुछ गलतियां हैं, कुछ सुधार करना है, तो उसमें कितना चाहिए? दो तिहाई, ठीक है, दो तिहाई। राष्ट्रीय स्तर पर पंचायत राज की प्रणाली की शुरुआत किस समिति के अनुशंसा पर हुई? तो बलवंत राय समिति, ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे। अगर आपके गांव में कोई बलवंत राय होंगे, बलवंत शाह, तो नाम ले लीजिए <laughs> आप। आगे देखेंगे 52 नंबर, संविधान का कौन सा संशोधन विधेयक पंचायत राज प्रणाली, तो पंचायत जब भी रहे पास तो तिहत्तरवां संशोधन, ठीक है, याद रखना है। पंचायत राज का व्यवस्था दूसरा स्तर निम्न से कौन सा है? तो दूसरा स्तर पर तो पंचायत समिति देता है, ठीक है। आगे देखते हैं 1975 में आपातकाल, मेरे पास तो भारत में ना तीन बार ही आपातकाल लगा, एक बार पाकिस्तान के युद्ध में, एक बार चीन के युद्ध में और एक बार पास तो इंदिरा गांधी निजी में, समझ रहे हैं, ठीक है। पास तो जब अशांति हुआ था तो वो लगा दिए थे 1975, वही पूछा जा रहा प्रधानमंत्री कौन थे, तो इंदिरा गांधी।
चिपको आंदोलन प्रारंभ कहाँ से हुआ, किस राज्य से हुआ? तो याद रखिए पास तो ये उत्तराखंड से हुआ था, ठीक है। और कौन थे नेता, ये क्वेश्चन आता है कि चिपको आंदोलन के नेता कौन थे? सुंदरलाल बहुगुणा के द्वारा। क्या है जो आपको पता होगा, नहीं पता है तो कमेंट कीजिएगा, हम बताएंगे। इनमें से कौन सा राष्ट्रीय राजनीतिक दल है? तो भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, ठीक है। देखिए लोक जनशक्ति बीजेपी वाला, सॉरी आ, क्या लोजपा वाला हो गया पास, तो जनता दल हो गया, और एक राष्ट्रीय आरजेडी। ऑप्शन नंबर डी को टिक करेंगे हम लोग। सूचना का अधिकार आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ? सूचना के अधिकार पास तो 2005 में राजस्थान से। ऑप्शन नंबर ए को टिक कीजिए। महापौर का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? महापौर मतलब प्यास तो मेयर, जहां देखते होंगे कि जहां प्यास तो जैसे आप गांव में अगर रहते होंगे तो आपके यहाँ मुखिया होते हैं, लेकिन आपके पास तो एक छोटा शहर उहर में रहते हो तो वहाँ पे क्या होता है, मेयर का चुनाव होता है, तो वो 4 वर्ष का होता है। हरित क्रांति का प्रयास तो किस राज्य का आर्थिक लाभ हुआ? तो इनमें सभी, ठीक है। हरित क्रांति प्रयास तो खदान के लिए, इसमें क्या होता है कि 5 गुना गेहूं बढ़ गया था और 3 गुना चावल बढ़ गया था। पानी के निजीकरण विरुद्ध कहाँ संघर्ष हुआ? तो बोलिविया में। Option number D is the right answer. हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है तो आपको याद करना आपका फर्ज है। अगर ये सब क्वेश्चन नहीं याद है तो आप एग्जाम बेकार देने जाइएगा, ठीक ना। आगे देखते हैं, भारत में किस प्रकार के दलीय व्यवस्था, अभी बताए थे बहुदलीय व्यवस्था, ठीक है, बहुदलीय व्यवस्था। माधव कुमार किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री थे? तो माधव कुमार प्यास तो नेपाल के प्रधानमंत्री थे, ठीक है जी मेरे भाई, नेपाल के। भारत में प्रथम चीनी मिल की स्थापना किस राज्य में हुई? चीनी मिल तो उत्तर प्रदेश, ठीक है। और इसको प्यास तो क्या कहा जाता है? चीनी का कटोरा, उत्तर प्रदेश को। चरक का संबंध किस देश से है? चरक का संबंध प्यास तो भारत से है, चरक का संबंध भारत से है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मध्य प्रदेश में। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान प्यास कहाँ है? मध्य प्रदेश में। महासागरीय संसाधन पर देश क्या अधिपत होता है? तो 200 किलोमीटर तक, ठीक है प्यास, तो 200 किलोमीटर क्षेत्र तक क्या होता है? अपना होता है। निम्न में से कौन सा स्वामित्व के आधार पर संसाधनों के वर्गीकरण का प्रकार नहीं है? तो इसका राइट आंसर होगा नवीकरणीय, ऑप्शन नंबर सी। देखिए इस क्वेश्चन को आप याद कीजिए, एक बार दो बार वीडियो देख के या फिर प्रश्न तो लिख के, किसी प्रकार भी आपको याद करना आपका फर्ज है, क्योंकि सारा क्वेश्चन ये Sentup Exam का पूछा गया है। किस नदी की उत्पत्ति अमरकंटक से हुई? तो 3 होता है, तो इसका प्रश्न तो आ जाएगा सोन नदी एक, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। आपको पता होगा प्रश्न तो कोसी को क्या कहते हैं? बिहार का शोक नदी किसको कहते हैं? कोसी को ना जी। बिहार में कितना प्रतिशत क्षेत्र है, सॉरी कृषि का क्षेत्र है? तो 60%, ठीक है। चलिए श्वेत क्रांति है तो नाम है श्वेत, उजला से दूध के लिए, ठीक है, दूध से श्वेत क्रांति प्रयास तो दूध से। रबड़ की खेती के लिए कैसी जलवायु चाहिए? तो इनमें से डी को हम लोग करेंगे उष्ण कटिबंधीय होता है, ठीक है, उष्ण कटिबंधीय तो है नहीं, तो इनमें से कोई के नहीं लगा देते हैं, ठीक है प्यास। तो आगे देखेंगे हम लोग कौन सी फसल रबी और खरीफ दोनों के रूप में जाई उगाई जाती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन। देखिए रबी और खरीफ आपको पता है कि एक सर जी ठंडा में होता है, एक गर्मी में होता है, लेकिन दोनों समय में कौन की जाती है? ऑप्शन नंबर डी अरंडी, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी।
दामोदर घाटी परियोजना का लाभ किस राज्य को मिलता है? तो झारखंड और पश्चिम बंगाल, झारखंड और पश्चिम बंगाल। निम्न में से कौन सा लोह अयस्क एक प्रकार का है? तो लोहा के अयस्क कौन है मेरे भाई? हेमाटाइट, समझ रहे हैं, हेमेटाइट, हेमेटाइट बोला जाता है, हेमाटाइट लिखा गया है। अब पीट उठ क्या पास, तो ये तो कोयला का प्रकार है जी ना मेरे भाई। टेक्सॉल का उपयोग होता है, ओहो हो my god, most VVI question question पास तो कैंसर में टेक्सॉल का उपयोग होता है कैंसर में। बिहार का कौन सा क्षेत्र सूखा है? आपको पता होगा कि उत्तरी बिहार हमेशा दह जाता है, तो दक्षिणी बिहार क्या है? सूखा है। चलिए, भूकंप केंद्र के ऊर्ध्वाधर पृथ्वी की सतह पर केंद्र को कहते हैं तो अधि केंद्र, ठीक ना मेरे भाई। कितना अच्छा अच्छा क्वेश्चन है जी, और क्या चाहिए आपके एग्जाम में। निम्न में से किसे सर्वाधिक खतरनाक सुखाड़ माना? सर्वाधिक खतरनाक सुखाड़ क्या होगा? आप ही दिमाग लगाइए, कृषि सुखाड़। जब कृषि में प्यास तो नहीं होगा तो आप खाइएगा क्या? मौसमी के सुखाड़ का मतलब होता है कि एक मौसम में सुखाड़ हो गया, फिर प्यास तो बरसात हुआ, तो कुछ ना कुछ तो उग भी जाएगा, लेकिन कृषि सुखाड़ कुछ भी नहीं होगा। बाढ़ से हानि होती है तो देखिए फसल के भी होता है, पशुओं के भी होता है, भवनों के भी होता है, इनमें सभी हो जाएगा। चलिए, और 80 नंबर पे आज तो कौन सा प्राकृतिक आपदा ये आप लोग को कमेंट करके बताना है, जिससे हमको पता चलेगा कि मेरा कौन ऐसा अच्छा बच्चा है जो लास्ट तक वीडियो देखे हैं। नहीं तो प्यास तो बहुत सारे बच्चे 10 वीडियो 10 क्वेश्चन देखते हैं और उनको लगता है हम ही बीरबली हैं, अब तो हम सारा बना ही लेंगे। लेकिन अगर जो भी लास्ट तक टिके होंगे वो जरूर कमेंट करके बताइएगा, ताकि मुझे पता चले कि हाँ मेरे प्यास तो आप लोग देखते हैं लास्ट में। और सब्जेक्टिव की बात रहा तो आप देख सकते हैं, और आपका मन रहेगा प्यास तो, तो कमेंट कीजिएगा एक प्यारा सा भरा, तो हम सब्जेक्टिव का भी लेके जल्द आ जाएंगे, ठीक ना। तो अगर सब्जेक्टिव चाहते हैं और चैनल पर पहली बार आएंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके प्यास तो जुड़ जाइए हमारे साथ, क्योंकि यहाँ पे आपको हर चीज़ आपको तैयारी कराई जाती है, VVI question, guess question only में प्यास तो आपके एग्जाम के पर्पस से हम पढ़ाते हैं, और मुझे कोई मकसद नहीं है, बस आपका एक ही सपना है कि 450 पार करना है, तो इस चैनल से जुड़ जाइए। मिलेंगे प्यास तो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।